इंसान को अपनी मेहनत से ज़्यादा और अपने कर्मों का आधा कभी नहीं मिलता है। तो आपने जैसा भी पेपर किया, उम्मीद करता हूं आपने अच्छा किया होगा। अब इस लड़ाई झगड़े में जनरली मैं ऐसी वीडियो करता नहीं हूं कि कट ऑफ कितनी जाएगी, ये कितना होगा, वो कितना होगा। मेरा मकसद ये है कि अभी एग्जाम लगा हुआ है ibps Clerk का, इसके बाद अभी तो खैर 19 तारीख को भी कुछ बच्चों का एग्जाम होगा, तो आप बाकी सभी लोग जिनका एग्जाम कल है या जिनका अब 19 तारीख को है या जिनका 26 तारीख को ibps Clerk है, अपना एक भी सिंगल डे खराब ना करें और मेहनत कर, करते रहें आगे वाले आगे आने वाले एग्जाम के लिए, क्योंकि आपके पास समय ही नहीं खराब करने के लिए। अब ये नहीं करना बार बार हर किसी का कट ऑफ देख रहे हैं कितना आ सकता है, क्योंकि हर कोई प्रिडिक्शन करता है, कोई भी एक्यूरेट नहीं बताता, बस प्रिडिक्शन करते हैं। और Rrb Clerk में तो प्रिडिक्शन करना असंभव टाइप का है, असंभव। और पेपर हल्का आया तो और असंभव सा हो गया है। तो मेरा आपसे कहना है, ये चारों शिफ्ट का रिव्यू है। किसी किसी को लगता है हमारी तीसरी शिफ्ट थी वो टफ आई थी, किसी को लगता है चौथी शिफ्ट टफ आई थी, किसी को लगता है दूसरी टफ आई थी। तो ये सारे के सारे एक साथ देख लो, थोड़ा सा एनालाइज आप खुद भी कर लोगे, क्योंकि ना तो आरआरबी पीओ का पेपर आया है और ना ही मेंस का पेपर आया है। Rrb Clerk का पेपर आया जैसे एक्सपेक्टेड था। काफी लोग बहुत सारे अटेम्प्ट भी करके आए हैं, लेकिन उनमें से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो काफी लंबे समय से तैयारी भी कर रहे थे। तो कट ऑफ डिपेंड करेगी आपके यहाँ पर वैकेंसी कितनी निकली है, आपके स्टेट में वैकेंसी कितनी निकली है, वहां पर पेपर का कित, कितने लोगों ने किस तरीके से पेपर दिया, तो बहुत सारे फैक्टर रहते हैं। और अभी तो कल पेपर बाकी है, 19 को पेपर बाकी है। अब यहां आ जाइए, देखिए पहले पजल की बात करता हूं। शिफ्ट नंबर वन में 21 नंबर का पजल पोर्शन आया, जिसमें मैंने square, box, post, uncertain row, blood relation, तीन तीन नंबर के, पांच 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 नंबर की बड़ी बड़ी पजल। शिफ्ट टू में भी इक्कीस नंबर का पजल का पोर्शन है, शिफ्ट फोर में भी इक्कीस नंबर का पजल का पोर्शन आया है, सिटिंग और पजल, जिसमें मैंने ब्लड रिलेशन और ऑर्डर रैंकिंग को भी वहीं मिला लिया। और 24 नंबर का यहां पर शिफ्ट थ्री में आया है। केवल शिफ्ट थ्री में तीन नंबर ज्यादा पजल का एरिया पूछा गया। देखो आप लोग ब्लड रिलेशन को भी पजल ही मान लेते हो, सिटिंग और पजल का हिस्सा मान लेते हो, तो मैंने उसको उधर ही रख लिया कि चलो उसमें भी पैराग्राफ सॉल्व करना पड़ेगा। पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट और चौथी शिफ्ट, तीनों में इक्कीस इक्कीस नंबर का ये पोर्शन आया। जैसे यहां पर तीन पजल आई हैं, यहां पर भी तीन पजल आई है, यहां पर भी तीन पजल आई हैं। पजल तो इसमें भी तीन, इसमें भी तीन की जगह इसमें चार पजल आई है, तीन नंबर का अनसर्टेन और आ गया। यहां ब्लड और ऑर्डर आया, यहां पर ऑर्डर और डायरेक्शन आया, यहां पर ब्लड और अनसर्टेन आया, ठीक है। वहां पर बस इकलौती ये शिफ्ट ऐसी है जहां पर ऑर्डर रैंकिंग भी आ गया, डायरेक्शन भी आ गया और अनसर्टेन भी आ गया। इसमें 19 नंबर का मिसलिनियस पोर्शन, इसमें 16 नंबर का, इसमें 19 का, इसमें 19 का, पूरा का पूरा डिटेल में एनालिसिस मैंने किया है। तो सारे के सारे पेपर ही ऑलमोस्ट सेम आए हैं, तो किसी का भी पेपर 19-20 ऐसा नहीं है कि मेरी शिफ्ट का पेपर टफ आ गया, मेरी का ज़्यादा आसान आ गया। हाँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहता है, लेकिन बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज नहीं है। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग समय खराब करने से अच्छा है हम लोग आगे आने वाले एग्जाम की तैयारी करें। अगर हमारा एग्जाम बहुत अच्छा गया है तो बिल्कुल मेंस की तैयारी करें, पर Rrb Clerk है, इसमें जितनी आपकी मेहनत का साथ है, थोड़ा बहुत लक का भी साथ रहता है, क्योंकि कट ऑफ पता नहीं कितनी चली जाए, पता नहीं कितनी चली जाए, वैकेंसी भी बहुत लिमिटेड लिमिटेड रहती है। तो IBPS Clerk की आप तैयारी कर रहे होंगे, आपका एग्जाम होगा 26 को, जुट जाइए बढ़िया तरीके से। और जिनका आरआरबी पीओ भी अच्छा हुआ था, Rrb Clerk भी अच्छा हुआ था, वो मेंस की तैयारी शुरू कर दीजिए, लेकिन एक एक मॉक जरूर लगाते रहिएगा IBPS Clerk का। मैं आपके लिए सुबह सुबह क्लास लेकर आता रहूंगा, रात को क्लास लेकर आता रहूंगा, तैयारी कराता रहूंगा, साथ ही पूरी team AVP आपके लिए लगी हुई है, चिंता मत करिए, हम आपके साथ खड़े हुए हैं यहाँ पर। 15 तारीख को सुबह 11 बजे चार बड़े धमाके लेकर आ रहे हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन में और बड़ी हेल्प मिलेगी। तो ये वीडियो कराने का मकसद केवल ये था कि किसी भ्रम में न रहे, किसकी शिफ्ट ज़्यादा किसकी शिफ्ट टफ। मेरे अकॉर्डिंग ये है पूरी शिफ्ट, चारों शिफ्ट का रिव्यू, सब कुछ डिटेल में लिखा है। फिर भी अगर आपको डाउट हो ना कि यार इसमें क्या आया था और कैसे आया, तो उस शिफ्ट के रिव्यू में जाके देख लेना, चारों शिफ्ट का रिव्यू मैंने किया है। Till then bye bye, take care, all the best. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और हाँ, जो मेरी हेल्थ के लिए चिंता कर रहे थे, मतलब हेल्थ रिपोर्ट्स वगैरह सारी सही आई हैं, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। 3 महीने बाद फिर डॉक्टर को दिखाने आना है, क्योंकि एच आर सी पी टी ऐसे करके कुछ एक चीज़ बढ़ी हुई थी, हाई रिस्क था एक जगह, लेकिन उम्मीद है कि सब बढ़िया रहेगा। अब मैं मेडिसिन वगैरह ले रहा हूँ, तो चिंता नहीं करनी है, आपके लिए बीच में छोड़ के नहीं भागूंगा, चिंता मत करिए। आप भी मेहनत करते रहिए, मैं भी आपके साथ मेहनत करता हूँ। All the best, thank you.